ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है। हमारा विशेष कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आज हमारे मेहमान हैं 30-बिलारी विधानसभा जिला मुरादाबाद के विधायक मोहम्मद फहीम, जिनसे हम बात करेंगे कि गांव में मौजूदा हालात क्या हैं, क्या गांव की जरूरत है और क्या गांव को चाहिए। तो आइए बात करते हैं मोहम्मद फहीम से।
विधायक जी, स्वच्छ भारत अभियान के तहत कार्यक्रम चल रहा है कि घर घर शौचालय बनवाओ, प्रधानों को इसकी जिम्मेदारी दी है और पैसा भी लाभार्थी के खाते में जाता है। ऐसे में फिर प्रधान के खिलाफ ही ये एफआईआर हो रही है, ये कहाँ तक न्याय है, कहाँ तक उचित?
किसने कहा आपको जो है सुलभ शौचालय या कौन सा अभियान चल रहा है? सारे अभियान पेपर में है, आप देख लीजिए। हमारी विधानसभा के अंदर जिन गांवों को इन्होंने ओडीएफ करने की बात की है उन गांव में चलकर देखिए। मैं आपको, आपके कैमरे वालों को, आपकी टीम को लेकर चलना चाहता हूं, आप देखिए आज भी वैसे का वैसी सिस्टम है, ना ही कोई इस तरीके का कोई, कोई जो अभियान इन्होंने चलाया है वो बस कागजों तक सीमित है और दबाव डालने के लिए, वोट की गंदी राजनीति करने के लिए बस ये प्रधानों के खिलाफ उनका उत्पीड़न करते रहते हैं। ऐसी हमारी विधानसभा का एक गांव नगला एक गांव था हमारा, उसमें प्रधान साहब बहुत शरीफ वहाँ के प्रधान हैं बेचारे, उन्होंने अपने गांव में लाभार्थियों की एक सूची बना करके दी और वो सूची सही तरीके से बनकर गई, लेकिन उनको दबाव इसलिए डाल दिया गया कि उन्होंने उनके खिलाफ वोटिंग कर दी थी, सरकार के खिलाफ वोटिंग कर दी थी, तो उनको इतना दबा दिया गया कि ओडीएफ तो बहुत दूर की चीज़ है, उन्हें जान बचाने के लाले पड़े। हम लोग साथ में आए और हमने उनकी मदद की और सब हमारे प्रधान साहिबानों ने भी एक साथ हम सीडीओ से मिले, डीएम साहब से मिले और सच्चाई से रूबरू कराया। तो ये हकीकत सामने खुलकर आई कि बात तो ओडीएफ की करते हैं और जब जाकर ग्राउंड पर चेक करते हैं तो कुछ भी नहीं है, सब कागजों में है, लफाजी है। तीसरी एक सबसे खास और अहम बात इस सरकार की यह है कि जो भी कहा है वो सिर्फ और सिर्फ धर्म की राजनीति करने की सियासत है, बस लोगों को एक दूसरे में नफरत पैदा करने की सियासत है, एक दूसरे के मोहब्बत को बांटने की और काटने की सियासत है। इनको एक ईंट से मतलब नहीं है। लगभग 11-10 महीने की इनकी सरकार हो चुकी है, कोई एक काम भी ये बता दें कि इन्होंने किसी तरीके का कोई काम किया हो, कोई गांव में प्रधानों के खातों में कोई इस तरीके की योजनाएं जो चल रही थी, जो चौदहवें वित्त आयोग का पैसा या जिस तरीके से किसान जो हम लोगों के जिला पंचायत का इन्होंने कहा था कि किसान जो फायदा मिलेगा प्रधानों को मिलेगा, कोई किश्त किसी तरीके की प्रधानों के खाते में अभी तक नहीं पहुंची है। प्रधान बेचारे इतने परेशान हैं। तो रही बात, यही मैं आपसे बताना चाहता हूं कि वो बात इसलिए खराब इनकी है कि जो कहते हैं वो कर ही नहीं सकते, और जब कहते हैं कर नहीं सकते तो पूरी तरीके से फेल सरकार है। पिछली सरकार आप देख लीजिए माननीय अखिलेश यादव साहब की, कि उन्होंने जिस तरीके से काम किया, जैसे लोहिया गांव का मामला है, तो लोहिया गांव अगर चिन्हित कोई गांव हो गया तो उसके अंदर आप देखिए पूरा गांव शौचालय हो गया, पूरे गांव के अंदर जो गरीब है उनको आवास मिल गए, पूरे गांव के अंदर नल लग गए, पूरे गांव के अंदर सोलर प्लांट लग गए, सोलर लाइट्स लग गई, पूरे गांव को लिंक रोड से जोड़ दिया गया, 40 से 50 लाख रुपए के सीसी का काम करा दिया गया। पेंशन के साथ साथ जो गरीब हैं उन लाभार्थियों को और किसी योजना में चिन्हित कराने का काम किया। इसके बाद अखिलेश यादव साहब ने जनेश्वर मिश्र योजना चलाई, उसके तहत गांवों को जोड़ने का काम किया। उसके बाद लोहिया के नाम से सड़कों का काम किया, जनेश्वर के नाम से सड़कों का काम किया, पुल बनवाने का काम किया, विकास का काम किया। प्रधानों के साथ बैठकर हमेशा मीटिंग होती रही है जनप्रतिनिधियों की। प्रधानों के खातों में जो पैसा आता था वीडियो के माध्यम से, सीडीओ के माध्यम से, उनको लगातार सुचारू रूप से उनके खातों में पहुंचा दिया गया। आज की तारीख में तो किसान भी परेशान, प्रधान भी परेशान, गांव भी परेशान, न ओडीएफ, न रोड, न सड़कें, न लोहिया आवास, न पेंशन, न वृद्धा पेंशन। अरे किस चीज का, किस चीज की सरकार है? सरकार हम बताते हैं किस चीज की है। सरकार है झूठ बोलकर एक दूसरे को लड़ाने की। सरकार है इस बात की कि कैसे मंदिर के लाउड स्पीकर उतारे जाएं, कैसे मस्जिद के लाउड स्पीकर उतारे जाएं। अब लाउड स्पीकर से जब विवाद नहीं बढ़ा तो कासगंज जैसी जगह में जाके झंडे का नाम लेकर हमारे तिरंगे की शान में गुस्ताखी करने की साजिश की। तो वो तो सबके सामने है, सारी बातें आपके सामने हैं। बाकी बड़े बड़े लीडरान, आपने देखा होगा कि हम करते हैं किसान की बात, वो करते हैं पाकिस्तान की बात। हम करते हैं गांव को जोड़ो, वो करते हैं भारत छोड़ो। हम करते हैं एक दूसरे के साथ चलो, वो करते हैं अकेले चलो। तो अकेला तो कोई चल ही नहीं सक, चल ही नहीं सकता। अरे शास्त्री जी जो प्रधानमंत्री हमारे रहे हैं, उन्होंने तवक्को ये की थी, वो इसलिए ही जो है इस देश में तरक्की चाहते थे और उनके अल्फाज भी यही हैं कि ये देश गंगा जमनी तहजीब का, हिंदू मुस्लिम एकता का एक गहवारा है। यहाँ पर अगर कोई आपस में विवाद हो जाए या कोई मसला हो जाए तो ये सारे वर्गों के लोग बैठकर उस मसले को सुलझाने का काम करें। अगर कोई पंचायत का मतलब क्या है? अरे भाई पंचायत गांव के अंदर सब सब गांव इलाके की और देश की और प्रदेश की तरक्की का रास्ता तो गांव से ही जाता है। तो इन लोगों ने उसी चीज को खत्म कर दिया। जब गांव के अंदर सभी वर्गों के लोग बैठ के पंचायत करते हैं, बैठ के प्रधान जी को बैठाल के सब मसलों पर बात करते हैं, तभी तो चीजें आगे बढ़ती हैं। तो इन्होंने उसे भटका दिया पूरी तरीके से। और भटकाने का मतलब यह है कि विकास से बहुत कोसों दूर है ये सरकार। इस सरकार का विकास से ना कोई मतलब था, ना कोई मतलब है। आगे भी ये इसी की राजनीति करेगी, क्योंकि इनके पास कोई एजेंडा वेजेंडा और है नहीं विकास का। विकास तो अखिलेश यादव साहब ने कराया है और वो विकास सबको दिखता भी है। और विकास इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि हम लोग जो हैं पूरी तरीके से जनता के बीच में जाकर जो ये फेल सरकार है इसके बारे में बताने का भी काम कर रहे हैं। विधानसभा में भी आज हम लोगों ने पूरी तरीके से बताया कि ये लोग गंदी राजनीति करती है, सांप्रदायिक राजनीति करती है।
और उस बात को लेकर के हमें उम्मीद है कि जनता इसका सम्मान, प्यार और जनता इस बात को समझ भी रही है अब, और जनता ये दिखाएगी भी इन लोगों को कि झूठ से कुछ नहीं चलने वाला है, सच की राह पर चलोगे और सबको साथ लेकर चलोगे, ये सबका मुल्क है, सबका मुल्क है, सब, सब धर्मों का मुल्क है। सारी दुनिया के अंदर हमारी संस्कृति मशहूर है, यहाँ पर सारे लोग रहते हैं, सब लोग प्यार से रहना चाहते हैं। और यकीनी तौर पर मैं फिर ये कहना चाहता हूँ, प्रदेश की तरक्की का रास्ता गांव से जाता है। सबसे ज़्यादा परेशान अगर कोई है तो ग्रामीण क्षेत्र की जनता है, किसान है, गेहूं की फसल करने वाला है, चावल की फसल करने वाला है, गन्ने की फसल करने वाला है। अगर यही चीज़ें ठीक नहीं होंगी तो कहाँ से तरक्की होगी। और एक और बात, अगर आप ये देखिए कि प्रधान जी एक लफ्ज़ है, एक प्रधान बनने के बाद उस प्रधान का मकसद गांव के एक मुखिया की हैसियत में हो जाता है। अब उस मुखिया का, उस मुखिया का ही कंडीशन ये देख लीजिए, किससे कहे अपने दिल की बात, किससे अपनी बात रखे, कहाँ सड़कों की बात करे, कहाँ नाले की बात करे, कहाँ जो है लैट्रिन टॉयलेट की बात करे। कोई मतलब किसी तरीके का इस सरकार का नहीं है। पूरी तरीके से फेल, सुपर फेल ये सरकार है। जनता समझ चुकी है, जनता इनके झूठे लफाजी, बयानबाजी, जुमलेबाजों का जवाब देगी और जवाब देने का मतलब इंशाअल्लाह 2019 में भी सामने आएगा। और जनता सम्मान चाहती है, जनता विकास चाहती है, जनता एक दूसरे के साथ चलना चाहती है, जनता और पब्लिक होली भी मनाना चाहती है, ईद भी मनाना चाहती है, सिवैयाँ भी खाना चाहती है, गुलाल भी लगाना चाहती है, दीपावली पर दियों में खुशियां भी बांटना चाहती है, बकरीद में एक दूसरे से गले मिलकर गिले शिकवे दूर करना चाहती है। लेकिन ये इन सब दूरियों को बढ़ाने की तो काम करते हैं, लेकिन दूरियां कम करने का कोई काम नहीं करते।
विधायक जी, ग्राम पंचायत का जो रास्ता है वो ब्लॉक से होकर ग्राम पंचायत तक पहुंचता है। इस समय सचिव इतने कम हैं कि एक एक सचिव दस दस बारह बारह गांव देख, देख रहा है, उस तरफ सरकार का ध्यान क्यों नहीं जा रहा है?
ये इस, ये जैसे पहले सबसे पहले कहा था सरकार बनने से पहले कि नौजवानों को रोजगार देंगे, जब रोजगार ही नहीं देंगे, जब सचिवों की भर्ती ही नहीं कराएंगे, जब ये वैकेंसी ही नहीं निकालेंगे, तो कहां से सचिव लेकर के आप आएंगे? एक एक सचिव के ऊपर दस दस बारह बारह गांव का चार्ज है। तो अब सचिव नहीं है तभी तो चार्ज है, नहीं तो उसूली तौर पर एक गांव पे एक सचिव। तो जब आप भर्ती क्यों नहीं कर रहे, आपको क्या परेशानी है? अरे अगर आप भर्ती कर लेंगे तो रोजगार, नौजवान को रोजगार मिल जाएगा, गांव को एक सचिव मिल जाएगा। जब एक सचिव एक गांव पे एक प्रधान जी के साथ रहेगा तो जाहिर सी बात है चीजें आगे बढ़ेंगी, विकास की रफ्तार आगे बढ़ेगी, बीडीओ के साथ बैठकर उन बातों का मसला मशा-, म-, मशवरा हो सकेगा। अब तो यकीन करिए मैंने आपसे क्या कहा, उनको कोई मतलब नहीं है इस सब चीज़ से, उनका क्या मतलब है इन सारी चीज़ों से, वो तो इन चीज़ों पर ध्यान ही नहीं देना चाहते और ना उनका कोई मतलब है ध्यान देना। करें नौकरियां जो निकालें वैकेंसी, सचिवों के बाकायदा आवेदन कराएं और अपना जो है पूरी तरीके से एग्जाम्स कराएं और सचिवों की भर्तियां करें, तो फायदा मिलेगा किसानों को इस चीज़ का और प-, और पंचायतों को फायदा होगा इस चीज़ का, और जो इनके अधिकारी बैठे हैं उन पर भी भार कम होगा। अब तो जिम्मेदारियां है ही नहीं, अब पूरी तरीके से अफसरशाही हाई है, हा-, हावी है और कोई काम किसी तरीके का ये लोग नहीं करना चाहते।
आपकी तरफ से सरकार के लिए क्या संदेश रहेगा या आपकी पार्टी की तरफ से क्या मांग विधानसभा में उठाई जाएगी ग्रामीण के लिए?
हम तो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं, सबसे पहले हम किसान हैं, किसान के बेटे हैं। इससे पहले विधायक हाजी मोहम्मद इरफान साहब भी हमेशा विधानसभा में किसान की ही बात करते चले आए हैं। विधायक बाद में है, किसान के, किसान पहले हैं। हमारा विधानसभा के अंदर एक ही मकसद है, था और रहेगा, किसान विरोधी कोई भी काम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सड़कों पर उतरे हैं, सड़कों पर उतरेंगे। हम इन लोगों की आंखें खोलना चाहते हैं, हम ये कहना चाहते हैं कि अब उठो, अब वोट आपको मिल चुका है, अब किसान के हित की बात करो, गन्ने की बात करो, गेहूं की बात करो, उन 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 सब चीजों की बात करो जो गरीब को घर मकान नहीं है गांव के अंदर, उसको मकान देने की बात करो। और सबसे ज्यादा उस गरीब की क्या खता है, जिस गरीब जो विधवा, जो जिसके शौहर, जिसके पति इस दुनिया से चले गए, जिसकी उम्र बासठ साल है, तुमने उसकी पेंशन बंद करने का काम कर दिया, पेंशन चालू करो। उस गरीब का जो एक छोटा सा हक था, उस हक से वो अपना घर चलाती थी, आज उसके दिल की आह ऊपर तक जाती है और अर्श तक जाने वाली आह लोगों को बर्बाद कर देती है। तो हम तो यही कहना चाहते हैं, आप जनता के बीच में जनता के द्वारा चुने गए हैं, जनता नहीं आपको बनाया है, जनता ही बादशाह है। और जनता को आप जमीन पर रखने की कोशिश करते हैं तो इससे खुदा भी नाराज होगा और आवाम भी नाराज होगी। तो मैं यही संदेश देना चाहता हूं कि ये लोग सुधरें और सरकार को सरकार की तरीके से समझें। ये किसी की जागीर नहीं है, ये बनाई गई है, लोगों ने लोगों के लिए बनाई है और लोगों का काम करने के लिए सरकार बनाई गई है। इस सरकार का मकसद सिर्फ विकास की बात होनी चाहिए और ग्रामीण क्षेत्र में विकास की बात करने की कोशिश होनी चाहिए। हवा हवाई बातों से परहेज करना चाहिए, जुमलेबाजी से दूरी बनानी चाहिए, गरीब को उसका हक दिलाना चाहिए। ओडीएफ की बात करते हैं, ओडीएफ शत प्रतिशत होना चाहिए, प्रधानों को हकूक हक मिलना चाहिए, प्रधानों को सम्मान मिलना चाहिए, उनके विकास की बात होनी चाहिए। जो उनको अधिकार मिले हुए हैं सरकार के द्वारा, जो योजनाएं चल रही हैं, इतनी योजनाएं हैं कि मैं बताना अगर आपको शुरू करूंगा तो योजनाएं खत्म नहीं होंगी और आपका वक्त खत्म हो जाएगा, लेकिन सब कागजों के अंदर चल रही हैं, तो उनका क्रियान्वयन होना चाहिए। कितनी बड़ी बात है, चाहे जिला पंचायत का स्तर हो, देख लीजिए, इस पे लग गए कि कैसे जिला पंचायत का अध्यक्ष हटेगा, इस पे लग गए कि कैसे प्रमुख हटेगा, इस पे लग गए कि प्रधान हमारे पक्ष का है गैर पक्ष का है। अरे जब इस पे लग जाओगे तो विकास कहां से होगा? तो सबसे पहले जो सरकारों ने पहले के टाइम में बने हुए लोग हैं उन्हें हटाने में वक्त जाया मत करो। अब आप देख लीजिए मुरादाबाद के अंदर ही एक जिला पंचायत के अध्यक्ष हैं, अध्यक्षा हैं, वो एससी हैं, एससी हैं, वो एससी हैं, वो इन्हें यही तकलीफ है। अरे इन्हें एससी से तकलीफ, इन्हें मुस्लिम से तकलीफ, तो उस गरीब को जब नहीं हटा पाए जब जनता और पब्लिक ने और जिला पंचायत के सदस्यों ने अपनी अपने आप को यह एहसास दिलाया कि नहीं, हम इन्हीं के साथ काम करना चाहते हैं तो अब उनके अधिकार सीज कर दिए। अब जब अधिकार सीज कर दिए तो अधिकार सीज करने के बाद कहाँ गाँव का विकास हो जाएगा? जिला पंचायत का मतलब क्या है जरा बताइए। जिला पंचायत का मकसद तो यही है कि गाँव के अंदर सड़कें बनाए, गाँव के अंदर जो काम होते हैं, गाँव पंचायत स्तर के वो काम होने चाहिए, जिला पंचायत स्तर के काम होने चाहिए, तब जिला पंचायत ही खत्म कर देनी चाहिए इन्हें तो। जब इनका मकसद सिर्फ ये है कि भाई हम तो वो करेंगे जो हम चाहेंगे, तो फिर तो इनका एक तरीके से डिक्टेटरशिप हो गई, हिटलर शाही हो गई। ये तो हिटलर बन हिटलर बनकर काम करना चाहते हैं। तो बस मैं यही आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं, किसान मजबूत होगा तब ये देश मजबूत होगा, पंचायत मजबूत अगर होंगी तो ये देश मजबूत होगा, प्रधान अगर मजबूत होंगे तो ये देश और प्रदेश मजबूत होगा। प्रधानों को प्रधान समझना चाहिए, वो भी अपने गांव का मुखिया होता है। प्रधान को सम्मान मिलना चाहिए। जितनी भी योजनाएं चल रही हैं उन योजनाओं पर सरकार को पूरा ध्यान देना चाहिए। ऐसा मैसेज हम देना चाहते हैं। लेकिन अगर इन्होंने अभी किया है तो आज हमने विधानसभा में पूरी ताकत से मुद्दा उठाया है। हमने कहा है किसान विरोधी है ये सरकार, हमने कहा है दलित विरोधी है ये सरकार, हमने कहा है अल्पसंख्यक विरोधी है ये सरकार, हमने कहा है पिछड़ा विरोधी है ये सरकार, और हमने ये भी कहा है कि इस किसान के साथ साथ इसे कोई मतलब नहीं है इस चीज़ का कि किसी को भी ये फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करें। और हमने एक और बात कही है कि सारी बातें छोड़कर विकास की बात करिए, सम्मान करिए और पंचायतों पर पूरा ध्यान दीजिए। पंचायतों पर अगर ध्यान देंगे तो हमारा इलाका और प्रदेश तरक्की करेगा।
एक तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था कल्याण सिंह जी के समय में, जिसमें गांव को गणराज्य बनाने की बात की गई थी। अब दोबारा से उसी भाजपा की सरकार है, तो क्या इस पर सदन में आज तक चर्चा हुई?
कल्याण सिंह जी के ज़माने में जो बात कही है आपने, अगर ये लोग, मैंने आपसे क्या कहा कि उस बात पर क्या और किसी की बात पर भी अमल करें तो वाकई हमारे गांव की स्थिति बदल जाने का काम हो सकता है। आप कल्याण सिंह साहब की बात कर रहे हैं, अभी ना कुछ और सिंह दिखाई ही नहीं देते। ये अपने आडवाणी साहब को भूल गए, अपने जो पूर्व प्रधानमंत्री साहब हैं उनकी योजनाओं को भूल गए। उन्होंने ये कहा था कि खुशहाली और तरक्की और मोहब्बत की बात अगर करनी है तो गांव गांव चलिए और गांव की बात करिए, शाइनिंग इंडिया की बात करिए और इंडिया को ये करिए और गांव को बनाइए। तो आ, ये जो है अटल बिहारी वाजपेयी साहब से तो खैर छोटे ही है शायद कल्याण सिंह साहब, मेरी जानकारी के हिसाब से तो मुझे ये मालूम है। तो जब अटल बिहारी वाजपेयी साहब को सेटिसाइड कर कर उनको नज़रबंद कर दिया, तो कल्याण सिंह साहब की बात पर आप कहाँ गणराज्य जो बनाने की बात कर रहे हैं या कहाँ स्वतंत्र जो है गांव की बात कर रहे हैं। इनका कोई मकसद नहीं है, कोई मुद्दा इनके पास नहीं है, कोई मतलब इनके पास नहीं है, कोई बात ना ये करते हैं और ना करना चाहते। सीधा सीधा एक मसला है, अपनी मनमानी करना चाहते हैं जो शायद अब नहीं होनी चाहिए। जनता समझ चुकी समझ चुकी है और जनता इनके खिलाफ पूरी तरीके से रोड पर उतरने के लिए तैयार है।
पिछली सरकार आप ही की थी, आप दूसरी बार एमएलए भी बने हैं, आपकी सरकार में तमाम योजनाएं चलाई गई, अब वो उन योजनाओं के या तो नाम बदल दिया या वो बंद कर दी गई, तो इसका आपने विरोध किया तो कुछ नतीजा आया?
विरोध किया हमने तो ये कहा कि जनेश्वर मिश्र साहब से अगर मोहब्बत नहीं है तो दीनदयाल साहब के नाम से योजना चला दीजिए। अगर आपको लोहिया साहब से मोहब्बत नहीं है तो फिर आपको जो भी आरएसएस का सबसे कट्टर से कट्टर आपका कोई नेता हो उसके नाम से योजना चला दीजिए। अगर हमारे नामों से ही इतनी नफरत है तो नाम हटाकर किसान की बात तो कर दीजिए कम से कम। हमें नाम से कोई मोहब्बत नहीं है, आप हमारा नाम हटा दीजिए बिल्कुल। हम लोगों ने नाम दिया, उन लोगों का नाम दिया जो देश में उन्होंने कुछ काम किया है, जो सच्चे स्वतंत्र सेनानी तक के लोग रहे हैं, जिन्होंने इस प्रदेश में अपनी अपनी जान की परवाह न करते हुए किसान की बात की है। तो हम चाहते हैं कि हमारे नाम से अगर इनको तकलीफ है तो नाम इंशाअल्लाह किसी के हटाने से हटता नहीं, लोगों के दिलों के अंदर जिंदा है। लेकिन इस बात को लेकर लोगों के कामों को न रोकें, किसी भी नाम से ये योजनाओं को चालू रखें। पेंशन अगर समाजवादी के नाम से इन्हें बुरी लगती है तो उसका नाम जनसंघ पेंशन रख दें। अगर जनसंघ पेंशन अच्छी न लगती हो तो उसका नाम आरएसएस रख दें, छोटा सा नाम है उनका। अगर नहीं रखती है तो उसका नाम हिंदू वाहिनी रख दें। हिंदू वाहिनी के अलावा पता नहीं कौन कौन से बजरंग दल रख दें। अगर बजरंग दल से मोहब्बत नहीं है तो जो इनको सबसे बेहतर नाम लगता हो वो रख दें। और अगर और ज्यादा बुरा लगता हो तो पाकिस्तान छोड़ो रख दें। और बुरा लगता हो तो जो इनका दिल चाहे वो रख दें, जो इनका दिल चाहे। लेकिन इन्हें जिनसे तकवीयत मिलती हो, इन्हें जिनसे मोहब्बत हो उस नाम से रख दें। इनका दिल जिससे खुश होता हो उस नाम से रख दें। हमें खुशी होगी कि कम से कम विकास तो कराएं, विकास की बात तो करें, विकास को आगे तो बढ़ाएं। लेकिन इस सब से क्या होता है कि नाम बंद कर दिया, योजना बंद कर दी। अरे मेट्रो तो अखिलेश यादव साहब की देन. अगर कोई सड़क ऐसी जहां पर जेट उतरते हैं, जहां पर सुखोई विमान उतरता है, जहां पर एक ऐसी सड़क बनाने का काम कर दिया कि आप बैठ जाएं तो पानी का गिलास हिल जाएगा लेकिन पानी नहीं हिलेगा, ऐसी सड़क बनाने का काम किया। कोई सड़क बनाई है? गड्ढा मुक्त की बात करते हैं कि गड्ढा मुक्त कर दिया, अपने गड्ढे मुक्त हो गए, उनके जितना पैसा आया था सब जेबों में भर लिया। आप बताइए कौन से गड्ढा मुक्त हो गया? मेरी विधानसभा के अंदर विधायक हाजी मोहम्मद इरफान साहब ने 377 नई किलोमीटर सड़कें बनाने का काम किया, 377 एक पुल बनवाने का काम किया, एक अग्निशमन केंद्र बनवाने का काम किया, चार आठ बिजली घर बनवाने का काम किया, नौ डिग्री कॉलेज बनवाने का काम किया, लोहिया पेंशन, लोहिया आवास और आपका पचास बेड का अस्पताल बनाने का काम किया, रोडवेज बनाने का काम किया। और जो योजना रह गई थी हमारी सबसे बड़ी मंडी समिति की, मंडी मंडी समिति की स्थापना जिसकी जमीन है, गजट हो गया, पैसा जारी हो गया, बस इसलिए नहीं बना रहे उसको कि वो समाजवादी सरकार की योजना की देन है। तो हमने कहा अगर मंडी समिति से नफरत है तो उसका भी नाम आरएसएस के नाम से रख दीजिए, लेकिन वो जो योजना है उसको तो चलाइए कम से कम आगे। तो कोई मतलब नहीं है। उन जगह आप जाकर देखिए, मेरी पूरी विधानसभा के अंदर कोई एक काम, एक काम, इवन अ सिंगल काम भी अब तक इन्होंने नहीं कराया। सब कुछ लफाजी है, हवा हवाई है, जुमलेबाजों की सरकार है, सब कुछ जुमलों पे सरकार चल रही है और लोगों को बांटने की साजिश और सियासत की सरकार चल रही है।
इन्हें कम से कम समझना चाहिए, ये मुल्क सबका है, हम सबका है, सबने इसमें कुर्बानियाँ दी हैं। इसमें चाहे शहीद भगत सिंह साहब हों, अशफाकुल्ला साहब हों, गांधी जी हों, इन सबको हमेशा याद रखना चाहिए। उनकी आत्मा, उनकी रूह आज बहुत दुखी होगी। ये देखकर, अरे कहाँ लेकर जा रहे हो देश, कहाँ आप लोगों ने देश को पहुँचाने की साजिश और कोशिश कर दी, जिस देश की कोशिश ये रही है कि ये दुनिया का सबसे शानदार, खूबसूरत, अजीम शान, प्यारा, सच्चा, ईमानदार मुल्क है। इस मुल्क की दशा और दिशा बदलने का काम ये लोग कर रहे हैं। इन्हें अकल आनी चाहिए।
आपकी विधानसभा में एक पर्यटन स्थल भी बनाने की बात आ रही थी, तो उसका आगे बढ़ा काम या रोक दिया गया?
बेरनी का शिव मंदिर है वो। आरएसएस के एजेंटों से हम कहना चाहते हैं कि बेरनी का शिव मंदिर तो सभी की आस्था का केंद्र है, वहाँ तो सभी जाते हैं, वहाँ मांगते हैं ऊपर वाले से सब। तो बेरनी के शिव मंदिर को हमने तो पर्यटक स्थल घोषित करा दिया। अब हम धन मांगते हैं तो धन इसलिए नहीं देना चाहते कि मैं मुसलमान एक मंदिर की क्यों बात कर रहा हूं। तो मैंने कहा इस मुसलमान की एक बात सुन लीजिए, मेरे लिए मंदिर भी उतना प्यारा है और तिसावे की दरगाह भी इतना प्यारी है, आप दोनों को धन जारी कर दीजिए। अब मेरे यहाँ तो गंगा जमनी तहजीब की बात होती है, हम तो मंदिर को भी उतना सम्मान देते हैं, मस्जिद को भी उतना ही सम्मान देते हैं। हमें हिंदू भाइयों के वोट भी मिलते हैं, मुस्लिम भाइयों को वोट भी मिलते हैं। विधायक बनने से पहले हो या बनने के बाद हो, हम सबके विधायक हैं, हम सबके प्यार की बात करते हैं। हम चाहते हैं कि बेरनी के शिव मंदिर को पर्यटक स्थल बनाया है विधायक हाजी मोहम्मद इरफान साहब ने अखिलेश यादव जी की के आदेश अनुसार, तो वो हमारा पर्यटक स्थल बना हुआ है, उसमें पैसा जारी करें। और वहाँ बहुत शानदार जगह है, वहाँ बहुत शानदार दुर्ग है, वहाँ एक ऐसा शिवलिंग जी हैं जहाँ पर आस्था का केंद्र है, जहाँ लोग जाकर दुआ मांगते हैं, मन्नत पूरी होती है। उसमें इन्हें जाकर कम से कम कुछ ना कुछ धन देना चाहिए।
भविष्य में अगर समाजवादी पार्टी की सरकार दोबारा आएगी तो ग्राम पंचायतों और किसानों के लिए ऐसी क्या योजनाएं समाजवादी पार्टी लाए?
सारी योजनाएं, पेंशन हो, आवास हो, सड़कें हो, चौदहवां वित्त आयोग हो, या जो भी मामले हैं जो चल रहे थे, जो इन्होंने बंद किए हैं, सबसे पहले तो वो लागू किया जाएगा इंशाअल्लाह। और जो योजनाएं अभी दिमाग में अखिलेश भाई के हैं, वो सारी योजनाएं लाने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। और हमारी तो ये दुआ है कि आप लोग इंशाअल्लाह इस बात को समझ चुके हैं कि वक्त आएगा अखिलेश यादव साहब का, और लोग विकास पुरुष के नाम से उनको जानते हैं, और यकीनी तौर पर एक गैर विवादित मुख्यमंत्री इस प्रदेश के रहे हैं, और विकास के नाम पर ही उन्होंने वोट मांगे थे। और लोग कहते हैं इस बात को, आपका चैनल भी कहेगा इस बात को, चैनल बताएगा भी इस बात को कि विकास जितना अखिलेश यादव साहब ने कराया इतना शायद कोई और सरकार ना करा पाई है, और ये सरकार तो उनके करीब तक भी नहीं पहुंच पाएगी।
धन्यवाद विधायक जी हमसे बात करने के लिए।
तो ये थे उत्तर प्रदेश की 30-बिलारी विधानसभा से विधायक मोहम्मद फहीम, जिन्होंने अपनी योजनाओं को बंद करने इस सरकार के ऊपर जो बातें इन्होंने कही हैं, इसके साथ ही ये विरोध भी हमेशा प्रकट करते रहे हैं। आगे भविष्य में भी ये ग्राम पंचायतों और किसानों की बात विधानसभा में उठाते रहेंगे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं और शायद यही उम्मीद इनके विधानसभा क्षेत्र के किसान और ग्राम पंचायतों के लोग भी करते होंगे। ABPS NEWS के लिए अजय प्रताप सिंह, लखनऊ।